हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं TATA POWER के स्टॉक के बारे में। TATA POWER में अगर आज आप देखेंगे तो शुरुआत काफ़ी बढ़िया होती हुई देखने को मिली। स्टॉक 255 रुपीज़ के लेवल तक पहुंचा, बट बंद होते होते या फिर कहें कि उस लेवल के पहुंचने के बाद स्टॉक के अंदर अचानक से तेज़ी से प्रॉफिट बुकिंग आई। मार्केट का सपोर्ट भी नहीं था तो ये बात भी सही बात है, बट ओवरऑल जो गिरावट बनती हुई देखने को मिली TATA POWER के अंदर आज, वो अनडाउटेडली ज़्यादा थी। स्टॉक काफ़ी तेज़ी से आपको नीचे आता हुआ देखने को मिला। तो इस वीडियो में यही बात करेंगे कि यहाँ से आगे करना क्या है। प्लस कंपनी के दोस्तों जो एक सब्सिडरी है उसके नतीजे सामने आ चुके हैं, तो क्या नतीजे निकल के आए इसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। फ्रेंड्स, चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप ज़रूर जाइएगा। तो दोस्तों TATA POWER को अगर आज आप देखेंगे तो जैसे मैंने कहा, शुरुआत जब मार्केट नीचे जा रहा था तब स्टॉक तेज़ी से ऊपर जाता हुआ देखने को मिला, बट कह सकते हैं कि कोई वो तेज़ी टिकती हुई देखने को नहीं मिली। दो सौ पचपन पच्चीस देखिए जैसे ही पहुंचा उसके बाद तेज़ी से नीचे आता हुआ देखने को मिला, स्टॉक स्लिप हो गया एंड स्टॉक कह सकते हैं कि फिर एक टाइम पे 245 दिन का लोस पे भी ट्रेड करता हुआ देखने को मिला। वहाँ से अनडाउटेडली थोड़ी बहुत रिकवरी आई, बट आज स्टॉक में कोई भी देखिए मोमेंटम नहीं था। बस अगर हम आखिरी के वो कुछ मिनट छोड़ दें, जो दोस्तों यहाँ पे हाई बनता हुआ देखने को मिला नौ बजकर तीस मिनट के आसपास तक का, नौ बज के अट्ठाईस मिनट के आसपास तक का, उसके अलावा स्टॉक के अंदर कोई मोमेंटम नहीं क्रिएट हुआ एंड स्टॉक लगातार अगर आप देखेंगे तो डाउन ही जाता हुआ देखने को मिला। आज बात करें वॉल्यूम्स की, तो वॉल्यूम्स दोस्तों इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो काफ़ी बढ़िया तो आज आती हुई देखने को मिली है। तीन करोड़ बीस लाख के आसपास की वॉल्यूम आती हुई देखने को मिली है। बट सेलिंग साइड पे अगर आप देखेंगे तो ज़्यादा आज क्वांटिटी ट्रेड हुई है। करीबन देखिए दो हज़ार आठ सौ तिरपन ऑर्डर्स अगर आप देखेंगे तो लगते हुए देखने को मिले दो सौ सैंतालीस पॉइंट तीन पाँच के प्राइस पे जो क्लोजिंग प्राइस है, और वहाँ पर अभी भी सेलिंग साइड पे आपको यहाँ पे लेवल्स आते हुए देखने को मिल रहे हैं। बात करें देखिए डिलीवरी पोजीशन की, तो डिलीवरी भी अगर आप देखेंगे तो सिर्फ इक्कीस परसेंट के पास है। तो एज सच देखिए TATA POWER कुछ बढ़िया नहीं कर पा रहा है और ये एक बड़ी दिक्कत हो चुकी है, because अगर आप बाकी के पावर स्टॉक्स देखेंगे तो उनके अंदर तेज़ी हुई है, लेकिन जब से देखिए कंपनी ने ये डील करी है तब से अगर आप देखेंगे तो बहुत ज़्यादा तेज़ी से नीचे आता हुआ देखने को मिला है। और कह सकते हैं कि देखिए शेयर होल्डर्स जो कभी सोच रहे थे कि तीन सौ रुपये पहुंच जाएगा, अब बिल्कुल यहाँ पर जो तेज़ी है वो गायब होती हुई देखने को मिल चुकी है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स खबर के ऊपर। कंपनी के देखिए नतीजे निकल के नहीं आए। कंपनी के जो नतीजे हैं वो तो देखिए आपको निकल के आएंगे छः मई को, ठीक है, छः मई को ही नंबर्स निकल के आएंगे। लेकिन जो सब्सिडरीज कंपनीज होती है फ्रेंड्स वो भी अपने नंबर्स पेश करती है। तो TATA POWER की एक जो सब्सिडरी है Tata Power Renewable, Tata Power Renewable वो वही देखिए सब्सिडरी है जिसमें अभी आपको एक डील होती हुई देखने को मिली थी। इसी के देखिए नंबर्स निकल के आए। क्या नंबर्स है, बहुत शानदार numbers, I think unbelievable numbers निकल के आए। एक बार नंबर्स देख लेते हैं क्या निकल के आए जो।
तो देखिए जो नंबर्स है वो कल ही निकल के आए थे। तो Tata power renewable energy stand alone net profit rises 4584.23 percent in the March 2022 quarter. तो देखिए मार्च 2022 के क्वार्टर के अंदर कंपनी के जो नंबर्स है TATA POWER रिन्यूएबल एनर्जी के, वो बहुत बढ़िया निकल के आए। करीबन चार हज़ार पाँच सौ चौरासी परसेंट कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो इंक्रीज होता हुआ देखने को मिला है। अपने आप में कह सकते हैं एक बहुत बड़ी बात है। नेट प्रॉफिट दोस्तों जो है वो करीबन 130 करोड़ पे आता हुआ देखने को मिला है, जो पहले सिर्फ 2 करोड़ था 2021 के अंदर। तो अपने आप में आप समझिए कि 2021 में सिर्फ 2 करोड़ का प्रॉफिट था रिन्यूएबल के अंदर, अब 130 करोड़ का प्रॉफिट हो गया है। और ये नंबर्स देखिए बताते हैं कि हाँ किस प्रकार से कंपनी के क्वार्टर फोर के नंबर्स रहने वाले हैं। आउटस्टैंडिंग रहेंगे नंबर्स, याद रखिएगा। कंपनी की जो सेल्स है वो भी 72% बढ़ चुकी है। करीबन अगर आप देखेंगे 282 करोड़ का जो यहाँ पे कंपनी का सेल था वो 488 करोड़ के आसपास आता हुआ देखने को मिला है। कंपनी का अगर आप बात करते हैं देखिए प्रीवियस क्वार्टर के फुल ईयर नेट प्रॉफिट का, तो वो करीबन one four one five point five six percent बढ़ा है, 188 करोड़ पे आता हुआ देखने को मिला, जो पहले से 12 करोड़ था। तो नंबर्स अगर आप ओवरऑल बात करते हैं तो बहुत बढ़िया निकल के आया पर्टिकुलरली। एंड यही देखिए बताता है कि हाँ कंपनी का जो रिन्यूएबल सेक्टर का बिजनेस है वो बहुत बढ़िया कर रहा है। इसलिए अगर आप देखेंगे तो ग्रोथ भी होती हुई देखने को मिल रही है, प्लस इन्वेस्टमेंट भी आता हुआ देखने को मिल रहा है। हाँ इन्वेस्टमेंट एक वैल्यूएशन पे आना चाहिए था जो थोड़ी सी ऊपर होनी चाहिए थी, बट उस पर नहीं आया। कह सकते हैं कि देखिए मार्केट ने उस बात को पनिश भी किया, बट अब मुझे लगता है कि ऐसे देखिए वो कोई डरने वाली बात तो है नहीं, because उस पर जितना रिएक्शन आना था वो आता हुआ देखने को मिल चुका। कंपनी के देखिए नंबर्स बढ़िया अगर निकल के आएंगे लगातार तो अपना आप स्टॉक आपको राइज करता हुआ देखने को मिलेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। और ये जो नंबर्स निकल के आए वो दिखाता है कि रिन्यूएबल के अंदर तो कंपनी बहुत जोरदार काम कर रही है, बहुत बढ़िया काम कर रही है। अब देखिए यहाँ पर TATA POWER को अगर आप आज देखेंगे तो तेजी होने की पूरी कोशिश हुई, क्योंकि आज भी अगर आप देखेंगे तो शुरुआत के अंदर जो बढ़िया स्टॉक करता हुआ देखने को मिला उसमें कोई डाउट नहीं है। दो सौ पचपन रुपये तक के लेवल जाना देखिए अपने आप में बड़ी बात थी, तब गया जब मार्केट खराब था, बट साथ क्यों नहीं दिया, because देखिए वो एक लेवल रेजिस्टेंस के तौर पे आपको काम करता हुआ देखने को मिलेगा, ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। और इस बात को आप समझ लीजिए कि वो रेजिस्टेंस अब रहता हुआ देखने को मिलेगा ही मिलेगा। आज का अगर देखिए स्टॉक का चार्ट देखें तो एक बात साफ-साफ समझ में आई है कि स्टॉक के लिए अब रेजिस्टेंस के तौर पे काम करता हुआ देखने को मिलेगा 255 का लेवल। यहाँ पे देखिए जैसे स्टॉक बढ़ा उसके बाद कितना तेजी से नीचे आया, प्लस उसके दिन के दौरान एक लेवल पे सपोर्ट लेने की कोशिश किया, वो था करीबन 247 का। वो लेवल फिर टूट गया तो स्टॉक ने 245 के आसपास सपोर्ट लिया। तो स्टॉक के पास देखिए अब बहुत छोटी रेंज बच चुकी है जहां से देखिए स्टॉक नीचे में सपोर्ट लेगा, वो है 245 का लेवल, और ऊपर में एक रेजिस्टेंस के तौर पे काम करता हुआ देखने को मिलेगा 255 का लेवल। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि देखिए इन लेवल्स को ब्रेक ना करे, क्योंकि ब्रेक अगर ये कर देता है तो फिर एक बड़ा फॉल यहाँ पर आता हुआ देखने को मिल सकता है, और ये फॉल जो है वो फिर आपको पता नहीं कहाँ तक आता हुआ देखने को मिले नीचे में। लास्ट टाइम अगर आप देखेंगे तो दो सौ रुपये के लेवल से रिकवरी दिखाई दी, दो सौ रुपये के आसपास से दो सौ पाँच, दो सौ दस तक के, और दो सौ पच्चीस रुपये के आसपास भी एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। अब मैं नीचे वाले सपोर्ट्स की बात क्यों कर रहा हूँ, because देखिए मार्केट में एक्सट्रीम वॉलेटिलिटी है। मार्केट लगातार अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको जो मूव दिखा रहा है वो एक कंसोलिडेशन वाला है। मार्केट एक रेंज बाउंड जोन पे आपको आता हुआ देखने को मिल चुका है।
एक दिन देखिए तेज़ी हो रही है तो उसके अगले दिन उतनी की उतनी गिरावट हो रही है। और जब भी देखिए मार्केट इस प्रकार के पैटर्न में फॉर्म आए तो ये मत आप समझ लीजिए कि यहाँ से मार्केट जो है वो इसी प्रकार से आपको चलता हुआ देखने को मिलेगा। और अभी जो ट्रिगर्स आने वाले दिनों में वो सबसे ज़्यादा ट्रिगर यही है कि फेड की तरफ से कितना रेट हाइक किया जाता है। और रेट हाइक अगर दोस्तों यहाँ पे 50 बेसिस पॉइंट तक का भी हो जाता है तो मार्केट I don't think कि उसको पॉजिटिव मिलेगा। तो ये सब चीज़ें हैं जिसके ऊपर फोकस करना है, इसीलिए देखिए नीचे सपोर्ट्स की बात कर रहा हूँ। अदरवाइज देखिए स्टॉक लॉन्ग टर्म में अभी भी मुझे बहुत बढ़िया दिखता है, because यहाँ पर ऐसा कुछ बदला थोड़ी है। देखिए एक डील हुई है, अनडाउटेडली डील कुछ वैल्यूएशन पे होनी चाहिए थी, वो नहीं हो पाई, ये सही बात है। बट ओवरऑल जैसा मैंने कहा कि देखिए जो डील हो गई है, बट आगे का देखिए जो हॉरिजॉन है कंपनी का वो तो मुझे बहुत बुलिश लगता है। तो शॉर्ट टर्म में थोड़ी बहुत वॉलेटिलिटी रह सकती है। शॉर्ट टर्म में ये भी हो सकता है कि स्टॉक आपको 240, 230 का लेवल भी एक बार दिखा दे, बहुत कम चांसेस है, बट अगर मार्केट बहुत तेज़ी से नीचे आता है तो ज़रूर हो सकता है। तो अगर वो होता है तो वो टाइम होगा अक्यूमुलेशन का, बिकॉज मुझे नहीं लगता कि देखिए दो सौ रुपये के बिलो जाएगा, दो सौ रुपये के बिलो उसी पोजीशन में जाएगा जब निफ्टी आपको पंद्रह हज़ार दिख जाएगा स्क्रीन पे। तो पंद्रह हज़ार दिखना निफ्टी बहुत ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि एज सच तो देखिए कुछ ग्लोबल, ग्लोबली आपको बदलता हुआ देखने को नहीं मिलेगा except rate hike. Rate hike से मार्केट गिर सकते हैं, देखिए तीन सौ चार सौ पॉइंट मार्केट सपोजिबली सोलह पाँच सौ पे भी आ जाता है, तो वो एक लेवल होगा जहाँ पे हम बाइंग करेंगे। तो मुझे लगता है कि यहाँ पर यही सोचना चाहिए कि कब इसको ऐड करना है। अभी मार्केट इस प्रकार से चलता हुआ देखने को मिलेगा आने वाले दिनों के अंदर भी, और यही देखिए पूरा साल अब आपको यहाँ पे मार्केट में चलता हुआ देखने को मिलेगा। अट्ठारह हज़ार पाँच सौ, अट्ठारह हज़ार का लेवल आना थोड़ा सा मुश्किल दिखता है। क्यों? बिकॉज मार्केट के पास अभी एज सच कोई ट्रिगर नहीं है जहाँ से इतनी तेज़ी करके दिखा है। क्योंकि ग्लोबली ट्रिगर्स अगर आप देखेंगे, भले वो चाइना हो गया, रशिया हो गया, यूएसए हो गया, यहाँ पर जो ट्रिगर्स चल रहे हैं वो अभी थोड़े से नेगेटिव है। चाइना में लॉकडाउन लग चुका है, यहाँ पे अगर आप रशिया यूक्रेन देखेंगे तो लगातार लड़ रहे हैं, और यूएसए में फेड है। तो ये तीन फैक्टर्स है जो तीनों नेगेटिव है। तो इसके कारण कह सकते हैं कि देखिए मार्केट के पास अभी कोई ऑप्शन नहीं है कि देखिए यहाँ पर बहुत बड़ी तेज़ी दिखा दे, वेट एंड वॉच करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से नए जुड़ो सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.